ये हम लोग नाइन्थ क्लास के सिक्स ए प्रश्नावली लाइन एंड एंगल का टेन नंबर क्वेश्चन करते हैं। क्या है आपका क्वेश्चन, क्या बोल रहा है? क्वेश्चन कहता है कि चित्र में एंगल ए ओ सी तथा एंगल ए ओ बी में प्रत्येक समकोण है, तो सिद्ध कीजिए कि बी ओ सी एक रेखा है। यानी कि angle A O C, A O और सी, यानी ये एंगल क्या है आपका 90। इसी तरीके से ए ओ बी यानी ये एंगल आपका क्या है जो है 90। तो कैसे हम लोग करेंगे इसको, तो देखिए जो एंगल आपका कौन सा है, पूरा एंगल ये एंगल बी ओ सी, जो एंगल बी ओ सी है वो किससे किससे मिलकर बना है, बी ओ ए से और ए ओ सी से, बी ओ ए से और ए ओ सी से, इससे मिलकर बना है। तो इस तरीके से इन दोनों को जोड़ को हम लिख लेंगे। अच्छा, आपको ये जो दोनों एंगल दे रखे हैं वो कितने दे रखे हैं, प्रत्येक कोण कितने का है, 90 अंश का। ये दोनों कोण आपको इनकी वैल्यू क्या दे रखी है, 90 डिग्री। तो इनकी जगह पे हमने रख दिए दोनों का मान। तो ये लाइन, इस वाली लाइन को हम क्या लिख सकते हैं, इस वाली लाइन को अब हम angle B O C equal इसकी जगह पर भी हमने 90 रख दिया और इसकी जगह पे भी 90 रख दिया, तो ये बन गई 90 90 ऐड होकर कितना हो गया 180 यानी 180 अंश। तो आपको यही सिद्ध करना था कि अब एंगल बी ओ सी अगर 180 यानी ये पूरा 180 प्रूव हो गया, तो इससे क्या पता चलता है कि बी ओ और सी तीनों क्या हैं, एक रेखा में हैं, क्योंकि 180 अंश कोण ऋजुरेखी कोण बोला जाता है, ठीक है, लाइन एंगल। तो ये पहला क्वेश्चन आपको समझ में आ गया होगा। आइए अब हम लोग 10 के बाद 11 नंबर करते हैं, 11 क्वेश्चन सीखते हैं कैसे करना है। 11 में देखिए आपसे क्वेश्चन में क्या बोला गया है, O A, O B, O C, O D और ओ ई किरणों का एक ही सीमांत बिंदु ओ है। सिद्ध कीजिए कि angle A O B, angle B O C, angle C O D plus angle D O E plus angle E O A equal 360 degree. यानी इस चारों एंगल का जोड़ के हम लोगों को प्रूव करना है कि 360 डिग्री होगा। तो देखो दिया क्या क्या गया है आपको, ये पांच रेज दी गई हैं, पांचों हमने बना ली, O A, O B, O C, O D, O E, ठीक है, ये आपको दिया गया है। सिद्ध क्या करना है, angle A O B, B O C, C O D और plus angle D O E plus angle E O A equal 360 degree. इसके बाद हमने रचना इस प्रकार से की है किरणों की कि ओ ए ओ डी के विपरीत हो, ओ ए ओ डी के विपरीत हो। अब क्या करना है, देखिए आपके पास एक एंगल ये हो गया, दो हो गए, तीन हो गए, चार हो गए, टोटल पांच एंगल बन गए। तो अगर हम क्या करें, एंगल जो ये लाइन है ए ओ डी, इसके एक साइड के तीन एंगलों का प्लस कर लें और दूसरे साइड का दो एंगलों का प्लस कर लें, तो दोनों की वैल्यू कितनी होगी, 180 अंश। तो पहले मैंने लिखा D O C, D ओ सी ये वाला एंगल, ठीक, फिर सी ओ बी ये एंगल, उसके बाद बी ओ ए, तो ये आपकी पहली एक लाइन ये बन गई 180 डिग्री। फिर इसी तरीके से जो है हम लोगों ने दूसरी लाइन लिखी, कौन सी, डी ओ ई और ए ओ ई, तो ये आपकी बन गई सेकेंड वाली लाइन, ठीक है। ये बना तो पूरे डी ओ ई से ही है, तो डी ओ ए की वैल्यू हम क्या है, क्योंकि वो क्या है, ऋजुरेखी है, क्या है, लाइन एंगल है, क्या है, लाइन एंगल है, तो इस वजह से हमने यहाँ पे इसकी जगह 180 लिख लिया। अब इन दोनों इक्वेशनों को फर्स्ट और सेकंड को ऐड कर दें, तो ऐड करने पर आपको क्या मिल जाएगी, ये लाइन मिल जाएगी कि नहीं, तो 180 और 180 ऐड होके कितना हो जाएगा, 360 हो जाएगा। और जो आपको सिद्ध करना है तो लेटरों को ऑर्डर में सही से लिख लीजिए, क्योंकि शुरुआत में हम लोगों ने नहीं लिखा, तो अब आपको लिखना पड़ेगा। तो ये सिद्ध हुआ आपका। फिर 12 नंबर में आते हैं। 12 नंबर क्वेश्चन क्या कहता है, चित्र में रेखा ए बी और ओ सी इस प्रकार हैं कि angle C O B ratio angle C O A equal five ratio five, four ratio five, चार अनुपात पाँच। तो दर्शाइए कि angle A O C minus angle B O C equal one by nine angle A O B. तो देखो इसको करने के लिए क्या करना पड़ेगा, हमारे दिमाग में एक ही चीज़ होनी चाहिए कि एंगल ए ओ सी की वैल्यू जो है एंगल ए ओ बी के रूप में निकाल लें और बी ओ सी की भी वैल्यू इसी के रूप फॉर्म में निकाल लें और दोनों को सब्ट्रैक्ट कर देंगे तो इजली आंसर आ जाएगा। तो सबसे पहली लाइन देखिए आपको क्या दे रखी है, जो रेशियो दे रखा है ये वो रेशियो लिखा हुआ है, रेशियो का मतलब अपान में, ठीक, ये हमने लिख लिया। इसके बाद फिर आपको देखिए क्या दिया गया है, जो एंगल है, तो हमको तो ये मालूम ही है कि ए ओ सी जो है पूरी एक लाइन एंगल है, तो अगर हम इससे इसमें लिख सकते हैं कि जो ए ओ बी एंगल है, ए ओ बी, वो दोनों के सम के इक्वल होगा, ठीक। और यहाँ एक चीज़ इस एंगल में हम सी ओ ए का क्रॉस मल्टीप्लाई करा लेंगे तो आपकी क्या लाइन बन जाएगी, ये लाइन बन जाएगी कि नहीं, यानी सी ओ बी की वैल्यू निकल आएगी। इसी तरीके से हम एक बार इसको इधर भेजेंगे, मतलब सी ओ बी की निकाली, एक बार हम लोग सी ओ ए की भी निकालेंगे, वो नेक्स्ट स्टेप में करेंगे। पहले इतना कर लिया हम लोगों ने, सी ओ बी की वैल्यू निकाल ली हम लोगों ने यहाँ क्रॉस मल्टीप्लाई करके इसका। अब यही वैल्यू सी ओ बी की जगह रख दीजिए, बी ओ सी या सी ओ बी एक ही बात है, तो इस जगह पर जब रख देंगे तो ये लाइन बन जाएगी आपकी। अब ये देखिए दोनों ए ओ सी ए ओ सी हैं तो दोनों ऐड होके कितना हो गया, nine by five A O C, कितना हो गया, यानी angle A O B equal इतना। तो हमें ए ओ सी की वैल्यू चाहिए ए ओ बी के टर्म में, तो 5 चला जाएगा ये ऊपर और 9 आ जाएगा नीचे, तो ये angle A O C equal कितना बन गया, five by nine A O B. ये इक्वेशन हमारी पड़ गई। देखिए ऊपर एक फर्स्ट थी और ये सेकंड बना ली हम लोगों ने, ठीक है, इक्वेशन सेकंड, ये सेकंड बन गई। अब नेक्स्ट इसी के बाद हम लोग क्या किसकी वैल्यू निकालेंगे, सेम दूसरे एंगल की निकालेंगे। अब तो अभी ऊपर हमने एक रिलेशन बना चुके थे ना, तो उसी रिलेशन में हमने वैल्यू रख दी ओ एंगल इक्वेशन फर्स्ट में, C O B equal angle B O C, C O B B O C एक ही बात है। तो यहाँ पे हम लोग वैल्यू उठा के रख देंगे जब इक्वेशन फर्स्ट में। तो ये यहाँ पे थोड़ा मिसप्रिंट है, इस जगह पे बी ओ सी की जगह पे यहाँ पे आगे था फोर बाई फाइव, कितना था फोर बाई फाइव, नहीं कुछ इस जगह पे मिस्टेक में लिखा हुआ है एंगल बी ओ सी, और देखिए आपके यहाँ लास्ट लाइन में इस जगह पे ये लिखा हुआ है एंगल सी ओ बी बराबर four by five angle C O A, four by five angle C O A. यहाँ पे क्या लिखा हुआ है four by five angle C O A, तो इसकी जगह पे ये वैल्यू रखी गई है, ठीक है, ये मिसप्रिंट है यहाँ पे। तो ये एंगल सी ओ बी बराबर ये इक्वेशन फर्स्ट थी, ठीक है, उसी में वैल्यू रख रहे हैं हम लोग। तो ये इस जगह पर जब सी ओ बी की वैल्यू हम लोगों ने five by nine angle A O B निकाल ली, ये रख लिया, तो ये फाइव से फाइव कट गया, तो ये बन गया four by nine angle A O B. ये बी ओ सी की वैल्यू आई, ठीक है, ए ओ बी के टर्म में। अब इसको डालिए इक्वेशन थर्ड। अब जो हमारी सेकंड बनी थी और थर्ड बनी थी इनको हम कर देंगे सब्ट्रैक्ट। तो जैसे लेफ्ट साइड का लेफ्ट साइड में सब्ट्रैक्ट होगा ए ओ सी और बी ओ सी, और उसकी वैल्यू आई थी five by nine angle A O B और इसकी वैल्यू आई four by nine angle A O B. दोनों को सब्ट्रैक्ट कर देंगे तो कितना आ जाएगा, नाइन एल सी एम में आ जाएगा, फाइव में फोर सब्ट्रैक्ट हो जाएंगे तो कितना बन जाएगा ये वन, ठीक है। तो ये आंसर आपका आ गया। आप एल सी एम के तरीके भी सॉल्व करना चाहें तो कर सकते हैं, यही आपको प्रूव करना था, ये लाइन आपकी प्रूव हो गई। फिर क्वेश्चन नंबर अब हम कौन सा करेंगे, हम लोगों ने कर लिया ट्वेल्व, अब थर्टीन की बारी आई। थर्टीन क्वेश्चन क्या बोल रहा है, थर्टीन क्वेश्चन में भी दिया गया है चित्र में O E angle A O C angle A O C A O C की आर्धक है, ठीक है, यानी कि ये एंगल और ये एंगल इक्वल इक्वल बट रहा है, ठीक है। उसके बाद फिर बोला कि तथा ओ एफ जो है एंगल सी ओ बी का आर्धक है, सी ओ बी का आर्धक है, यानी ये इक्वल इक्वल पार्ट में बांट रहा है। तो सिद्ध कीजिए कि ए ओ बी समरेख हैं, ए ओ बी क्या हैं, समरेख हैं। तो समरेख का एक ही तरीका है कि हम 180 डिग्री प्रूव करेंगे। अगर 180 डिग्री प्रूव हो गया तो ये प्रूव हो जाएगा कि क्या है, ये समरेख है। तो कैसे करेंगे इसको हम लोग, पहले देखिए आपको एंगल कौन सा दे रखा है उन्होंने, ई ओ एफ, ई ओ एफ। ये देखिए इस तरीके का जब, जब भी कहीं इस तरीके का साइन बनाओ तो आप समझ जाइए ये 90 डिग्री दिया हुआ है। इसका क्वेश्चन में कहीं जिक्र नहीं किया लेकिन फिगर में बना दिया उन्होंने। तो ये क्या हो जाएगा, ये एंगल आपको ई ओ एफ दे रखा है 90 डिग्री। फिर उसके बाद angle A O B, angle A O और ये बी किससे किससे मिलकर बना है, ये पांचों एंगल से, चारों एंगल का जोड़ है, तो ये चारों एंगल हमने लिख रखे हैं, ठीक। अब इसके बाद देखिए एंगल जो ए ओ ई है, ठीक है, उसकी जगह क्या लिख दिया गया है, ई ओ सी, ए ओ ई या ई ओ ई ओ सी, ई ओ और सी। क्यों? क्योंकि ए ओ ई क्या है, सेम है, ये ये दोनों एंगल सेम है, तो इसकी जगह वैल्यू ये अंदर वाली रख ली गई, ठीक है। फिर इसी तरीके से इधर भी यही काम किया गया, एफ ओ बी की जगह पर हमने क्या रख लिया, आपका सी ओ एफ रख लिया, सी ओ एफ रख लिया, ठीक है। ये रखने के बाद इस एंगल की जगह पे ये वाला एंगल रख लिया गया, इस एंगल की जगह पे ये वाला एंगल रख लिया गया, क्योंकि दोनों इक्वल हैं, आपके क्वेश्चन में बोल दिया गया। तो अब यहाँ से ध्यान से देखिएगा, तो अंदर वाले दोनों का सम कितना होगा, 90 90, तो इनके हम दो पेयर ले लेंगे। तो देखिए एक जैसे दो एंगल बन गए, E O C E O C C O C O C, तो ये ऐड हो गए टू टू हो गए, टू हो गया कॉमन। अब ये देखिए angle C O C, E O C और सी ओ एफ, यानी इन दोनों का सम कितना दिया था हमें, ये 90 डिग्री, ठीक। तो angle A O B equal कितना हो गया, इसी को हम लोग क्या बोलेंगे, टू इंटू एंगल क्या लिख सकते हैं, एंगल ई ओ एफ, इसी को लिख सकते हैं। और ई ओ एफ की वैल्यू कितनी दी है, 90 डिग्री, तो वो रख दी 90, तो टू इंटू नाइन्टी हुआ तो कितना आ गया, 80 डिग्री, कितना आ गया, 80 डिग्री। तो इस तरीके से क्या हुआ, अगर ये पूरा कोण ए ओ बी आपका कितना आ गया, ए ओ बी की वैल्यू अगर कितनी आ रही 180 डिग्री, तो ए ओ बी क्या है, संरेख है, क्योंकि लाइन एंगल बन रहा है, ऋजुरेखी कोण बन रहा है। तो ये था 13 नंबर क्वेश्चन। इसके बाद अब हम लोग करेंगे कौन सा, 14 नंबर क्वेश्चन। देखिए 14 नंबर क्वेश्चन में क्या बोल रहा है कि चित्र में x के किस मान के लिए ए ओ बी एक सरल रेखा होगी। देखिए अभी आपको फिगर जरूर टेढ़ा बना के रखा है, लेकिन कंफ्यूज कर रहे हैं, बोल रहे हैं x के किस मान के लिए ए ओ बी एक सीधी लाइन होगी। तो आपको कुछ नहीं करना, ये सीधी लाइन बोल दिया तो इसका मतलब आपको पूरा एंगल ए ओ बी कितना ले लेना है, ए ओ बी कितना रखना है आपको। यदि ए ओ बी एक सरल रेखा होगा तब ए ओ बी का मान क्या होना चाहिए, 180 अंश होना चाहिए। अब ये दो कोणों से मिलकर बना है, किससे, ए ओ सी से और सी ओ बी से, इन दोनों के प्लस से बना है, तो इन दोनों का सम कितना आना चाहिए, 180 डिग्री। एंगल ए ओ सी की वैल्यू कितनी रखी है, two x minus four, two x minus वो रख दी। फिर सी ओ बी की वैल्यू कितनी दी है, थ्री एक्स माइनस सिक्स, तो थ्री एक्स माइनस सिक्स रख दी। अब एक्स एक्स वाले ऐड हो जाएंगे तो थ्री दो थ्री टू मिलके कितना हो जाएगा, फाइव एक्स, और माइनस फोर माइनस सिक्स तो माइनस का टेन इक्वल वन एट्टी चल रहा था आपका। अब ये आपकी लाइन बन गई क्या, five x minus ten equal one hundred eighty degree. इसके बाद क्या करेंगे हम लोग, ट्रांसपोजिशन करेंगे। क्या करेंगे, हमारे पास लाइन थी फाइव एक्स माइनस का टेन इक्वल वन हंड्रेड एट्टी, तो ये टेन उस तरफ जाएगा तो पॉजिटिव हो जाएगा, तो ये लाइन बन गई five x equal one hundred eighty plus ten, तो ये हो गया वन नाइन्टी। फाइव डिवाइड में आ जाएगा, ये एक फाइव कहाँ जाएगा, ये डिवाइड में आ जाएगा, ठीक है। तो डिवाइड में आया तो डिवाइड में करने के बाद हमने इसको कट किया, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन और कैरी कितना हुआ फोर, तो फाइव एट ज़ा फोर्टी, ठीक है। तो इस तरीके से क्या आ गया आपके पास, आपके पास आ गया थर्टी एट डिवाइड करने पे। अब x इक्वल टू आपकी कितनी आ गई थर्टी एट, तो x की वैल्यू ही आपसे पूछी थी, तो बस यहीं से आपका ये आंसर हो गया कंप्लीट, ठीक है। ये फोर्टी नंबर क्वेश्चन था। अब हम लोग करेंगे fifteen number question. Fifteen number question में क्या बोल रहा है आपसे, फिफ्टीन नंबर क्वेश्चन में बोला गया है चित्र में यदि x plus y plus z बराबर एक सौ अस्सी अंश है, z माइनस वाई अंश इक्वल टेन अंश है और angle D equal to ninety degree, तो x y z की वैल्यू ज्ञात कीजिए, यानी मान ज्ञात कीजिए। तो देखिए आपको फिगर बना हुआ ही है, सारी वैल्यू आपको दे ही रखी है। इक्वेशन के फॉर्म में पहली लाइन क्या दे रखी है आपको, x plus y plus z बराबर वन एट्टी डिग्री, फिर दूसरा दे रखा है दोनों का माइनस दे रखा है एंगलों का। इसके बाद तीसरा आपको क्या लाइन दे रखी है, एंगल डी। आपको ये इन्फॉर्मेशन, ये इन्फॉर्मेशन, ये इन्फॉर्मेशन सब दी गई है, ठीक है। अब अच्छा एक चीज़ ध्यान रखिएगा, ये जो लाइन है ये एक सीधी लाइन है, तो इसका मतलब Z, D और Y इन तीनों का सम कितना होगा, 180 डिग्री। कितना होगा, 180 डिग्री, ठीक है। और इसी तरीके से अन्य ये ले लीजिए, जैसे Y ये भी एक सीधी लाइन है, तो Y और D का सम भी कितना होगा, 180 डिग्री, ठीक। तो अब आपके क्वेश्चन में क्या किया गया है, यहाँ पे ध्यान से देखिएगा, कुछ सॉल्व किया गया है। जैसे y और z की वैल्यू क्या बोली गई, 90 डिग्री बोली गई, y और z की। तो देखिए y और z कहाँ से 90 डिग्री हो जाएगा भाई, क्योंकि d अकेले 90 डिग्री है, d क्या है, अकेले 90 डिग्री है और ये पूरा 180 डिग्री है, तो y और z का सम कितना होगा, अकेले 90 होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए। जब पूरा 180 और 90 हटा देंगे तो 90 तो बचेगा। तो ये एक रिलेशन वहाँ से लिख लिया है, क्योंकि ये 90 अकेले है तो ये दोनों भी क्या होंगे, 90 होंगे। और अच्छा तीनों का सम कितना हो जाएगा, तीनों का सम आपके क्वेश्चन में दे रखा है 180 डिग्री, 180 डिग्री। तो y प्लस जेड की हमने रख दी वैल्यू, y प्लस जेड की जगह पे कितना 90, 90 हो गया ट्रांसपोज, तो x की वैल्यू क्या आ गई आपके पास 90 डिग्री। तो ये आपका पहला आंसर हो गया, फर्स्ट आंसर आपका कंप्लीट हो गया। फिर अब देखिए अगर हम लोग ऐड कर दें किसको किसको, ये जो ये दोनों इक्वेशनों को, तो इन जब दोनों इक्वेशनों को ऐड करेंगे तो y से y कट हो जाएगा, ठीक है, और x की वैल्यू हम निकाल ही चुके हैं तो z सिर्फ क्वेश्चन z में बन जाएगा। तो ये देखिए y से y आपका कैंसिल आउट हो गया और x की वैल्यू हमें मालूम है 90 निकाल चुके हैं, और ये z z ऐड होके कितना हो जाएगा, z और ये z ऐड होके हो जाएगा आपके पास, z और z ऐड होके हो जाएगा टू जेड, और इक्वल में क्या हो जाएगा, क्योंकि जब ऐड किया है ना तो एक इक्वेशन में टेन है इस तरफ, तो ये दोनों इस साइड वाले भी ऐड हो जाएंगे ना, तो ये ये लिख जाएंगे कितने, वन एट्टी प्लस टेन, तो ये टेन ऐड हो गया तो क्या बन गया आपके पास वन हंड्रेड नाइन्टी। और ये नाइन्टी उधर ट्रांसपोज में चला जाएगा तो ये कितना बन जाएगा वन हंड्रेड नाइन्टी माइनस का नाइन्टी, तो ये आ जाएगा हंड्रेड। फिर जेड की वैल्यू निकालनी है तो टू कहाँ आ जाएगा, डिवाइड में आ जाएगा, तो ये कट हो गया तो कितना आ गया हंड्रेड से, ठीक है, जेड इक्वल टू क्या हो जाएगा hundred by two, two five ज़ा टेन और ज़ीरो की ज़ीरो, तो जेड इक्वल टू क्या आ गया फिफ्टी डिग्री। जो स्टेप्स मिस हैं आपको नहीं समझ में आती हैं, आप अपनी कॉपी पे उन स्टेपों को बढ़ाएंगे। फिर उसके बाद अब हमको किसकी वैल्यू निकालनी है, y की। तो अब देखिए आपके पास x की भी है और आपके पास z की भी है, तो अब ये रिलेशन लगा देते हैं x plus y plus z वाला। तो हमने x की भी वैल्यू रख ली और z की भी वैल्यू रख ली, तो ये 90 और 50 ऐड होके कितना हो जाएगा आपके पास, ठीक है 90 और 50, चलिए इसको यहाँ कर देते हैं हम लोग, 90 और 50 ऐड होके कितना हो जाएगा आपके पास, ये हो जाएगा y प्लस ए one hundred forty equal one hundred eighty degree, ठीक है। तो y इक्वल क्या हो जाएगा वन हंड्रेड एट्टी माइनस का वन हंड्रेड फोर्टी, तो y डिग्री इक्वल क्या इतना आ गया फोर्टी। तो आपके तीनों आंसर क्या हो गए, x की वैल्यू आई नाइन्टी डिग्री, ठीक है। तो तीनों आंसर आपके यहाँ हम लिखे दे रहे हैं ऊपर की साइड, ऊपर लिख देते हैं, तीनों आंसर क्या हैं, x equal ninety, y equal forty degree और z इक्वल आया था फिफ्टी डिग्री, ठीक है। ये आपके तीनों कंप्लीट आंसर हो, ठीक है। तो अब हम लोग करेंगे सिक्सटीन क्वेश्चन, ये था आपका फिफ्टीन क्वेश्चन, अब करेंगे हम लोग सिक्सटीन नंबर क्वेश्चन।